Hi everyone, welcome to the line by line explanation of poem number 3, Rain on the Roof. ये आपकी class 9 के इंग्लिश लिटरेचर का जो मेन बुक है Beehive, इसका पोएम नंबर 3 है। हमने इस पोएम के पहले ऑलरेडी जो 3 चैप्टर्स हैं प्लस 2 पोएम, इनको एक्सप्लेन कर रखा है, Line-by-Line Explanation कर रखा है। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को चेक नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनकी लिंक मिल जाएगी। इवन I वाले बटन पर क्लिक करके आप पूरी इंग्लिश की प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हो और उन वीडियोस को चेक कर सकते हो, जरूर चेक करना। बात करते हैं इस वीडियो की, rain on the roof. इस पर्टिकुलर पोएम को पढ़ते टाइम जितने भी डिफिकल्ट वर्ड्स आपको इस पोएम में मिलेंगे, प्लस सभी स्टैंजास की line by line Hindi explanation, और इसके अलावा इस पोएम में आपके जितने भी फिगर ऑफ स्पीच यूज हुए हैं, कहां कहां कौन सा यूज हुआ है, ये भी हम डिस्कस करेंगे, जिससे आपका पूरा एग्जाम के लिए आप एकदम 360 डिग्री रेडी हो जाओ। ठीक है, चलो rain on the roof यानी छत पर बारिश। किसके छत पर बारिश होती है, क्यों होती है, ये हम पढ़ेंगे। पोएम स्टार्ट करने से पहले कुछ इंट्रोडक्शन है इस पोएम का, इसको पढ़ते हैं कि when the sky is covered with dark clouds and it starts raining. कह रहा है कि भाई ये पोएम स्टार्ट होता है, कब स्टार्ट होता है? जब काले काले बादल हमारे आसमान में घिर जाते हैं और जब बारिश होने लगती है तब क्या होता है? जब कभी भी बारिश होती है, क्या तुमने कभी सुना है, क्या सुना है? पैटर ऑफ सॉफ्ट रेन, यानी जो बारिश की बूंदें छत पर गिरती है ना तो टप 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 की आवाज आती है, that is known as patter. अच्छा, इन बारिश की बूंदों की आवाज सुनकर तुम्हारे माइंड में कौन से थॉट्स आते हैं? What thoughts flashed through your mind as you heard melody of nature? आप जब इस बारिश की बूंदों की ये जो प्यारी प्यारी आवाज है, ये जो नेचर की बहुत ही मधुर आवाज आ रही है, इसको सुनकर तुम्हारे माइंड में कैसे थॉट्स आते हैं? अब बहुत सारे थॉट्स आते हैं, जैसे मैं बचपन में बारिश से रिलेटेड बहुत सारी यादें होती है हमारी, तुम्हारी भी होंगी, मेरी भी है। जैसे मैं बारिश होती थी ना तो बचपन में कागज के नाव बनाता था, फिर थोड़ा बड़ा हुआ तो अपने दोस्तों के साथ साइकिल से बारिश में भीगते हुए आना स्कूल से, तो ऐसी बहुत सारी यादें हैं। ऐसे ही कुछ मेमोरीज पोएट की भी है। मतलब जब कभी भी बारिश होती है ना तो पोएट को कुछ बहुत स्पेशल याद आ जाता है, और वो क्या याद आता है वो हम इस पोएम के थ्रू पढ़ेंगे। अभी आपको पता चल गया होगा कि ये पोएट पोएम लिख क्यों रहा है। एक चीज और मैं आपको बता दूं, ये पूरा पोएम हमारा नॉस्टैल्जिया का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? नॉस्टैल्जिया का एग्जाम्पल है। नॉस्टैल्जिया का मतलब क्या होता है भाई? जब कभी भी हम किसी पुरानी चीज को याद करते हैं, कोई अच्छी चीज जो हमारे साथ पास्ट में हुई है, तो हम नॉस्टैल्जिक हो जाते हैं। नॉस्टैल्जिया का मतलब क्या होता है? एक सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको देता हूं। आप जब अपनी पुरानी फोटोज देखते हो, आप कभी कहीं घूमने गए हो, उस समय की फोटोज देखते हो, तो आपको क्या याद आता है? आपको याद आता है ना, वो समय याद आता है, आपके फेस पे स्माइल आ जाती है, तो आप नॉस्टैल्जिक हो रहे हो। नॉस्टैल्जिया का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव मेमोरीज, जो हमारी पास्ट की अच्छी यादें हैं, that is known as नॉस्टैल्जिक, ठीक है।
हाय, वैसे तो आज सभी स्टूडेंट्स का एक ड्रीम होता है कि हम आईआईटी और एनआईटी जैसे कॉलेजेस से अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई करें, एम्स जैसे कॉलेजेस से अपनी मेडिकल की पढ़ाई करें, बट आपको पता है इन कॉलेजेस के लिए आपका रैंक भी बहुत अच्छा होना चाहिए, इससे आपकी प्रिपरेशन भी नेक्स्ट लेवल होनी चाहिए। अब अपनी नेक्स्ट लेवल प्रिपरेशन करने के लिए आप अनअकैडमी के कॉम्बो सब्सक्रिप्शन के साथ जा सकते हो। अगर आप अभी क्लास 9th में हो तो नाइन टेंथ का कॉम्बो आप ले सकते हो 2 साल के लिए। आप अगर 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो ना तो आपको अनअकैडमी प्लस 2 ईयर्स अपनी तरफ से देता है, जिसमें आप नाइन टेंथ IIT JEE की प्रिपरेशन कर सकते हो। ऐसे ही अगर आप क्लास टेंथ में हो तो you should go for Unacademy class tenth and eleventh subscription. इसके साथ अगर आपका कोई ड्रॉप ईयर है तो वो उसको भी कवर कर लेते हैं इसमें, मतलब आपको 2 साल के सब्सक्रिप्शन में पूरे 4 साल मिलने वाले हैं।
अनअकैडमी का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेने के अपने अलग फायदे हैं, इसके अलग बेनिफिट्स हैं। अगर आप कभी भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो, जैसे आप क्लास 9 टेंथ का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो या टेंथ इलेवेंथ का या ड्रॉप ईयर का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो ना, तो आपको प्लस क्लासेस में लाइव क्लासेस तो मिलती हैं, साथ साथ टेस्ट एंड क्विजेस कंडक्ट कराए जाते हैं, पूरा एक प्रॉपर सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको एक स्ट्रक्चर्ड पढ़ाई करवाई जाती है और आपको अलग-अलग कोर्सेज के एक्सेस भी मिल जाते हैं।
You should check the link given in the description box, वहाँ से आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हो। मेरा कोड है PREM। अगर आप किसी भी तरीके की परचेसिंग अनअकैडमी के लर्निंग ऐप से कर रहे हो तो आपको ये कोड यूज़ करना चाहिए, आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाता है। So go for it.
तो स्टार्ट करेंगे इस पोएम की पहली लाइन से। ये जो पूरा पोएम है ना, ये बारिश स्टार्ट होने के थोड़ा सा पहले इस पोएट ने लिखा है। बारिश स्टार्ट होने वाली थी तभी इस पोएट ने पोएम को लिखना शुरू कर दिया। उसने क्या लिखा? उसने कहा कि भाई जब काले काले बादल छा जाते हैं, ह्यूमिड शैडोज का मतलब क्या होता है? ह्यूमिड शैडोज का मतलब होता है डार्क क्लाउड्स। जो बारिश होने से पहले जो बादल होते हैं वो काफी काले हो जाते हैं ना, उन्हीं को ह्यूमिड शैडोज कहा गया है। शैडोज का मतलब यहाँ पर क्लाउड्स है और ह्यूमिड का मतलब नमी भरा, या जो काले बादल होते हैं उसमें बारिश की बूंदें छुपी होती है, इसलिए इनको ह्यूमिड कहा गया है, जिसके अंदर पानी हो, ठीक है। तो कह रहा है कि भाई जब काले काले बादल होवर कर लेते हैं, यानी कवर कर लेते हैं, किसको कवर कर लेते हैं? हमारे स्टारी स्फीयर को, मतलब हमारा ये जो पूरा स्फीयर है, स्फीयर का मतलब होता है स्काई, ठीक है। हमारा ये जो तारों से भरा आसमान है, जो खुला आसमान है, जब इसे काले काले बादल कवर कर लेते हैं तो क्या होता है? मेलांकली डार्कनेस, हर तरफ सन्नाटा। मेलांकली का मतलब क्या होता है? मेलांकली का मतलब होता है साइलेंस। हर तरफ सन्नाटा छा जाता है, क्योंकि भाई रात का मौसम है, अंधेरा भी है और बारिश भी होने वाली है, इसलिए हर तरफ सन्नाटा रहता है, हर तरफ मेलांकली डार्कनेस होती है, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, फिर ये जो डार्कनेस है, ये जो अजीब सा सन्नाटा है ना, ये धीरे धीरे वीप्स, मतलब बारिश की बूंदें बनकर आसमान से नीचे जैसे आंसू गिरता है ना, बिल्कुल वैसे ही प्यार से बड़े ही धीरे धीरे आसमान से बारिश की बूंदें नीचे गिर रही थी। अब पोएट इसमें कुछ फील लेता है, वो कहता है कि भाई ऐसे मौसम में what a bliss, कितना मजा आता है, कितना प्लेजर मिलता है, किस चीज में, तकिए को दबाने में, प्रेस द पिलो। मतलब कह रहा है कि भाई जब ऐसा मौसम हो ना, इस मौसम में कितना मजा आता है तकिए को पकड़कर अपने दोनों हाथों से दबाने में, और कहां बैठकर, अपने कॉटेज चैम्बर बेड यानी अपने बेडरूम में बैठकर ऐसा करने में बहुत ही मजा आता है। और लेटे रहना और बारिश के बूंदों की टपटपाहट, पैटर अपने सर के ऊपर, मतलब अपने छत के ऊपर सुनते रहना, बड़ा मजा आता है। What a bliss. समझ गए ये पूरा स्टैंजा? ये पूरा स्टैंजा कह रहा है कि भाई जब काले काले बादल हमारे खुले आसमान में छा जाते हैं तो क्या होता है, हर तरफ सन्नाटा, हर तरफ अंधेरा होता है। फिर धीरे धीरे बारिश की बूंदें जमीन पर आती हैं, टप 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 की आवाज आती है, प्यारी प्यारी आवाज आती है। और ऐसे मौसम में तकिए को पकड़ के दबाने में कितना ब्लिस, कितना मजा मिलता है। कहां पर बैठकर, अपने घर के बेडरूम में बैठकर तकिए को पकड़कर दबाना और बारिश की बूंदों की टपटपाहट सुनते रहना अपने छत पर, बहुत मजा आता है, बहुत ही ज्यादा प्लेजर मिलता है। ठीक है, अब इस स्टैंजा में कौन सा कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है ये देखो, यहाँ पर दो कॉन्सोनेंट पास पास में यूज हुए ना, तो ये हमारा हो गया एलिट्रेशन, जिसको हम अनुप्रास अलंकार कहते हैं। ठीक है, एलिट्रेशन, एलिट्रेशन, जी हाँ, जिसको हम अनु, अनुप्ला, अनुप्रास अलंकार कहते हैं। अब देखो यहाँ पर एस और एस है, इसलिए यहाँ पर एलिट्रेशन है। देखो और भी है क्या यहाँ पर, और भी है क्या, और भी है क्या, और भी है क्या यहाँ पर, नहीं, आई थिंक इस स्टैंजा में नहीं है। अब आगे वाली स्टैंजा में पढ़ेंगे तो आपको हम दिखाएंगे, इस स्टैंजा में नहीं है ना, नहीं, ये है लाई, एल और एल, आप देख रहे हो दो कॉन्सोनेंट अगल बगल यूज हुए हैं, इसलिए यहां पर भी क्या है, यहां पर भी हमारा एलिट्रेशन फिगर ऑफ स्पीच है। ठीक है, क्या है, एलिट्रेशन है। अब दूसरा फिगर ऑफ स्पीच इसमें क्या यूज हुआ है, आप यहां पर देख रहे हो पैटर। पैटर क्या है, पैटर एक साउंड वर्ड है, और भाई जिस भी लाइन में साउंड वर्ड यूज हो जाए वहां पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होता है, ओनोमोटोपाइया। ठीक है, ओनोमोटोपाइया क्या है, एक फिगर ऑफ स्पीच है जो साउंड वर्ड को कवर करता है। तो पैटर क्या है, ये बारिश की टपटपाहट की आवाज है, इसलिए ये ओनोमोटोपाइया फिगर ऑफ स्पीच है। ठीक है, अब यहां पर देखो, यहां पर वीप्स कह रहा है कि ये जो अंधेरा है ये बारिश की बूंदें बनकर नीचे गिरता है, तो अंधेरा एक नॉन लिविंग थिंग है, रोना इंसानों का काम है। तो जब कभी नॉन लिविंग थिंग को किसी लिविंग थिंग का काम करवाया जाए, समझ जाओ वहां पर क्या है, पर्सोनिफिकेशन है।
ठीक है, मानवीकरण फिगर ऑफ स्पीच। तो ये तीन फिगर, फिगर ऑफ स्पीच हमारे फर्स्ट स्टैंजा में यूज हुए हैं, आपको याद होने चाहिए। गॉट इट। चलो सेकंड स्टैंजा की बात करते हैं। आप देख सकते हो L L alliteration, S S मतलब दो कॉन्सोनेंट अगल बगल यूज हो जाए वहां पर एलिट्रेशन, जहां पर नॉन लिविंग थिंग को लिविंग मान लिया जाए पर्सोनिफिकेशन, और जहां पर साउंड वर्ड का यूज हो वहां पर ओनोमोटोपाइया। ठीक है, सेकंड स्टैंजा की बात करते हैं और इसको एक्सप्लेन करते हैं। कह रहा है आगे पोएट कि भाई ये सब करने में बड़ा मजा आता है, तकिए को पकड़ के दबाने में मजा आता है और बारिश की बूंदों की टपटपाहट अपने छत पर सुनना बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई जैसे जैसे every tinkle on the shingles, मतलब इसके छत पर क्या लगी थी, स्क्वायर टाइल्स लगी थी। सिंगल्स का मतलब क्या होता है, स्क्वायर टाइल्स। जो हमारे गांव में खपड़ैल होती है ना, छत के ऊपर खपड़ा लगाया जाता है ताकि बारिश की बूंदें आए और हमारे घर को नुकसान ना करें, बस उसी को हम क्या कहते हैं, सिंगल्स कहते हैं। तो कह रहा है कि भाई पोएट के छत पर जो स्क्वायर टाइल्स लगी थी, जो खपड़ैल लगी थी, उस पर जब बारिश की बूंदें पड़ती थी ना तो वो टिंकल की आवाज करती थी, यानी रिंगिंग साउंड करती थी। टपटपाहट की आवाज, आप सभी ने बारिश की आवाज सुनी है ना, बिल्कुल वैसी आवाज करती थी जब बारिश की बूंद इसके छत पर पड़ती थी तो। ठीक है, टिंकल भी एक साउंड वर्ड है, यहां पर भी same figure of speech onomatopoeia होगा। जहां पर भी कहीं किसी चीज की आवाज की बात हो, ओनोमोटोपोइया, ठीक है। चलो तो यहां पर भी ये क्या है, टिंकल क्या है, tinkle is the sound word. जो बारिश की बूंदें इस पोएट के छत पर जब गिरती हैं तो वो टिंकल साउंड प्रोड्यूस करती हैं, मतलब झनकार पैदा करती हैं। ठीक है, अब ये जो आवाज है बारिश की बूंदों की, ये पोएट के हार्ट में इको कर रहा है, बार-बार गूंज रहा है। और इसके अलावा पोएट के माइंड में हजारों ड्रीमी फैंसीज, मतलब हजारों मेमोरीज आती हैं, मेमोरीज। ठीक है, ड्रीमी फैंसीज का मतलब जो बारिश से जुड़ी पोएट की जितनी भी यादें थी, अब तक पोएट ने बारिश में जो जो भी मजे किए थे अपनी जिंदगी में, वो सभी याद आने लगते हैं। ड्रीमी फैंसीज का मतलब जो पुराने यादें हैं वो ताजा होने लगती हैं इंसान के दिल में। ठीक है, तो ये जो शुरुआत की चार लाइन है ये क्या कहती है, कहती है कि भाई जैसे ही पोएट के या किसी भी इंसान के छत के ऊपर जब बारिश की बूंदें पड़ती है ना, तो वो बारिश की बूंदें इतनी प्यारी होती हैं कि वो हमारे मन में बार-बार गूंज रही होती हैं। और इसके अलावा जब हम बारिश की बूंदों को सुनते हैं तो हमारी हजारों यादें जो बारिश से जुड़ी होती हैं वो ताजा हो जाती हैं। यहाँ पर बिजी बीइंग किसको कहा गया है, हम ही इंसान को, ह्यूमन बीइंग को क्या कहा गया है, बिजी बीइंग कहा गया है, क्योंकि भाई इंसान आजकल काफी बिजी रहता है ना, तो कहा गया है कि ये जो ह्यूमन बीइंग होते हैं जब बारिश की आवाज सुनते हैं तो उनके मन के अंदर हजारों पुरानी यादें ताजा हो जाती हैं। एंड अ थाउजेंड रिकलेक्शंस, और रिकलेक्शंस का मतलब होता है भाई मेमोरीज।
रिकलेक्शन का मतलब क्या होता है? जो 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 पुरानी जो कलेक्शंस हैं, जो पुरानी मेमोरीज हैं, हजारों मेमोरीज बारिश की आवाज सुनकर हमारे दिमाग में, हमारे दिल में आने लगती हैं और उसके बाद क्या करती हैं वो, वीप देयर एयर थ्रेड्स, मतलब हजारों यादें एक दूसरे से जुड़ने लगती हैं और पूरा गुच्छा बना लेती हैं मेमोरीज का। मतलब जब कभी भी हम बारिश की बूंदों को सुनते हैं ना, तो बारिश से रिलेटेड हमारी जितनी भी यादें होती है ना, वो सभी एक एक करके हमें याद आने लगती हैं और बहुत सारी यादें हो जाती हैं। हमारी बारिश से जुड़ी बहुत सारी यादें हैं, जैसे मेरी भी बहुत सारी यादें हैं बारिश से जुड़ी। बारिश में मैंने जो जो भी किया है अपनी जिंदगी में ना, वो मेरे रिकलेक्शंस हैं। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल आ गया होगा। आगे बोलते हैं, आगे पोएट कहता है कि भाई ये सब मुझे कब याद आ रहा था? जब मैं लेटा हुआ था अपने छत के ऊपर बारिश के पैटर को सुन रहा था, बारिश के टपटपाहट की जब आवाज सुन रहा था, तब ये सारी चीजें मुझे याद आ रही थी, मुझे पुरानी यादें याद आ रही थी, मुझे ड्रीमी फैंसीज, जो सपने, जो पहले मैंने सपने देखे थे बारिश के मौसम में, जो मैं पहले बारिश के मौसम में जो कुछ भी करता था, वो सब मुझे याद आ रहा है। ठीक है, तो ये पोएट हमारा कहता है सेकंड स्टैंजा में। सेकंड स्टैंजा में भी कुछ फिगर ऑफ स्पीच यूज हुआ है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, आ, ये देखो ड्रीमी नहीं है, ड्रीमी फैंसीज नहीं है, सॉरी बिजी बीइंग, देखो बी बी दो कॉन्सोनेंट एक साथ यूज हुआ है, इसलिए यहाँ पर क्या है, एलिट्रेशन है। क्या है? एलिट्रेशन है। ठीक है, आप यहाँ पर भी देख रहे हो, ये कहा गया है कि भाई weave their air thread. Weave का मतलब क्या होता है? वीप का मतलब होता है सिलना या किसी चीज को बुनना। ठीक है, तो ये सिलने का काम इंसानों का होता है। तो यहाँ पर रिकलेक्शंस, ये जो नॉन लिविंग थिंग है उसको इंसान का काम करवाया जा रहा है। जब किसी नॉन लिविंग थिंग को किसी लिविंग थिंग की तरह ट्रीट किया जाए, समझ लो वहां पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, पर्सोनिफिकेशन है। पर्सोनिफिकेशन, गॉट इट। ये पर्सोनिफिकेशन है, ये एलिट्रेशन है, ये दो हमारे फिगर ऑफ स्पीच यहां पर यूज हुए हैं। हाँ, एक और है टिंकल और पैटर, ये दोनों साउंड वर्ड है ना, इसलिए ये दोनों क्या है, ये दोनों ओनोमोटोपाइया है। गॉट इट, समझ में आया? चलो अब थर्ड स्टैंजा पर चलते हैं और इसके भी Line-by-Line Explanation को समझते हैं। अब पोएट आखिर में बताता है कि उसे एक्चुअल में याद क्या आता है। कह रहा है कि now in memory comes my mother. अब जो पुरानी यादें थी बारिश से जुड़ी वो हमारी ताजा होती हैं और मेरी मेमोरी में, मेरे दिमाग में मेरी माँ की याद आती है। मुझे माँ की बहुत जोरों से याद आने लगी क्योंकि अब वो माँ हमारे साथ नहीं है। She used in years agone, मतलब वो कई साल पहले गुजर गई।
अब वो हमारे साथ नहीं है, इसलिए जब कभी भी बारिश होती है ना, तो बारिश में मेरे दिमाग में मेरी माँ की तस्वीर छप जाती है, मेरी माँ से जुड़ी मेरी यादें ताजा हो जाती हैं। कौन सी यादें? To regard the darling dreamers. ये पोएट, पोएट को ही कहा गया है actually darling dreamer. Darling dreamer मतलब जो छोटे-छोटे प्यारे बच्चे होते हैं जो बारिश के मौसम में जब सो जाते हैं ना, तो उनके दिमाग में बहुत सारी प्यारी प्यारी यादें आती हैं, प्यारे प्यारे सपने आते हैं। तो पोएट जब बारिश के मौसम में सोता था तो जो इसकी माँ थी ना, वो क्या करती थी, left them till the dawn, इन्हें शाम तक सोने देती थी ताकि ये जो पोएट है ये अच्छे से सपने देख पाए। अब ये चीज पोएट को बारिश के मौसम में याद आती है अपने माँ के बारे में, ठीक है। और उसके बाद आगे पोएट क्या कहता है, कहता है ओ I feel her fond look on me. कह रहा है कि मेरी माँ तो अब हमारे साथ नहीं है, लेकिन माँ से जुड़ी जो यादें हैं वो आज भी मैं फील कर सकता हूं। I feel her fond, मैं उनकी मौजूदगी फील कर पा रहा हूं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी माँ अब भी मेरे साथ है। कब ऐसा लग रहा है? जब I listen. List का मतलब क्या है? लिस्ट का मतलब लिसन है, ठीक है। लिस्ट यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म में यूज किया गया है, बट आप लिसन समझ के चलना। कह रहा है कि भाई जैसे ही मैं ये रिफ्रेन सुनता हूं, रिफ्रेन का मतलब वही जो बारिश की बूंदें बार बार टप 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 की आवाज आ रही थी ना, रिफ्रेन का मतलब होता है दोहराना। तो जो बारिश की बूंदें हैं वो बार बार एक ही आवाज कर रही थी, टप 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 टप। तो जब ये जो पोएट है, जब ये टपटपाहट की आवाज, जब ये बारिश की बूंदों की रिफ्रेन सुनता है ना, तब उसे अपनी माँ से जुड़ी यादें ताजा हो जाती हैं, which is played upon the shingles by the patter of the rain. ठीक है, वो कह रहा है कि जब मैं ये बारिश की बूंदों की आवाज सुनता हूं जो कि मेरे छत के ऊपर पड़ रही थी और टप टप की आवाज कर रही थी, जब मैं ये सब सुनता हूं तो मुझे अपने माँ की याद आने लगती है, क्योंकि मेरी माँ अब हमारे साथ नहीं है। वो हम जैसे डार्लिंग ड्रीमर्स को शाम तक छोड़ देती थी सोने के लिए और हम सब सोया करते थे। ठीक है, so this is all about the poem. I hope आपको ये पूरा पोएम समझ में आया होगा। और इस आखिरी के स्टैंजा में भी कुछ फिगर ऑफ स्पीच यूज हुए हैं, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो, अ, डार्लिंग ड्रीमर्स देख रहे हो आप यहाँ पर, यहाँ पर कौन सा है आप ही बताओ। अब एलिट्रेशन है, क्या है? एलिट्रेशन है, क्योंकि भैया डार्लिंग ड्रीमर डी और डी दो कॉन्सोनेंट अगल बगल यूज हुए, ठीक है। और भी है क्या कुछ यहाँ पर? I feel her फ्लॉन्ड, ये वो नहीं, और नहीं है। पैटर्न तो आप जानते हो, ये साउंड वर्ड है, ये ओनोमोटोपाइया फिगर ऑफ स्पीच है। So this is all about this poem. I hope you have loved this poem. अपने प्यार जरूर दिखाएं, प्यार मतलब दिखा दो यार, बस अब शेयर कर दो और, uh, सब्सक्राइब भी कर देना और, uh, नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना और खूब पढ़ो लिखो, ऐश करो, बस पढ़ते रहो, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर एंड।